नमस्कार ओम शान्ती देश विदेश की तमाम खबरों के साथ एक बार फिर हाजिर हैं ब्रह्मा कुमारीज में जीत का मंत्र लेने पहुँची दक्षिन अफ्रीका अंडर उन्निस की पूरी क्रिकेट टीम क्रिकेट का खेल पूरी दुनिया में लोग प्रिये है हर टीम मैच जीते और बहतर प्रदर्शन करें इसके लिए टीम के कोच से लेकर हर खिलाड़ी कई प्रकार का प्रयास कर रहे हैं इसी कड़ी में दक्षिन अफ्रीका चैट्स क्रिकेट अकेडमी अंडर 19 क्रिकेट की 30 सदस्यों की पूरी टीम जीत और बहतर परफॉर्मेंस के लिए फरिदाबाद के सेक्टर 85 ब्रह्मा कुमारी संस्थान में योग और राजयोग सीखने पहुँचे सेवा के इन्द पहुँचने पर ब्रह्मा कुमारी इस बहनों ने उनका स्वागत किया खिलाडियों के लिए खेल में जादू का काम करता है राजयोग जिस पर सभी को प्रशिक्षित किया गया इसके साथ ही बताया गया कि कैसे राजयोग ध्यान से एकागरिता और आत्म विश्वास बढ़ता है और उससे प्रदर्शन में सुधार आता है इस दोरान एकेडमी की मुख्य कोच जावेद जैदी एकेडमी की ओनर बिके आनन्द समीत कई लोग शामिल हुए इस अफ़सब पर राजयोग शिक्षका बिके पूनम ने एकागरिता बढ़हाने तथा संकल्प शक्ति का प्रियोग करने के गुर सिखाए इस दोरान विदेशी क्रिकेट प्लेयर्स ने कालिकरम की ना केवल सराहना की बलके जीवन में उसे अपनाने का भी संकल्प लिया इस मौके पर के अन पंडित, बिके जोती, बिके मेताली एवं बिके नवीन ने सभी खिलाडियों को इश्वरी सोगात भेट की और जीवन मे सफल होने की शुपकामनाय दी तनमन के सशक्तिकरन के लिए पुलिस कर्मियों को राजियों का मंत्र समाज में शांती और व्यवस्था को बनाये रखने में पुलिस कर्मियों का महत्वपून योगदान होता है ऐसे में ये जरूरी है कि वे स्वयम भी तनाव मुक्त रहें पुलिस रेजिंग डे के उपलक्ष में महराष्ट के ठाड़े सिवकेंद के द्वारा इन्ही बातों को ध्यान में रखते वे वागले इंडस्ट्रियल एस्टेट में पुलिस करिमयों को तनाव मुक्त जीवन जेने की कला सिखाने के लिए विशेश कारिक्रम आयोजित किया गया जिसमें कॉर्प्रेट ट्रेनर बीके प्रोफेसर डॉक्टर ईवी स्वामी नाथन ने मेडिटेशन के द्वारा शरीर और मन में पढ़ने वाले सकरात्मक प्रभाव के बारे में बताया तुर्शी नगर सिवकेंद प्रभारिवी के सीता ने पर मात्मा के दिव्वे अव्दरन का संदेश दिया जहां आप शरीर का व्यायाम हम नहीं कर सकते हैं, वा मन का व्यायाम, सिखाना बहुत सब्सक्राइब सागत के तले से मैं आपको आस्मान की उचाएक तक लेकर जागा, विश्वत का सबसे उचाएक यह दुगमी, सियाचिन गोंतर से में स्पिकर्स के समोधन के बाद एटेशनर कमिशनर महेश पार्टिल ने ब्रह्मकुमारीज के समाजिक कारों का जिकर करते वे, उसकी सरहना की साथे बीके सदस्यों का सम्मान किया, इस मौके पर डी सीपी अमर सिंग जाधाओ, एसीपी गुजरन कब्दूले समेथ बड़ संख्या में पुलिस कर में मौजूद रहे, इसलिए हमारा सूर्य यहां उदय नहीं हो रहा है, तो क्या इस वर्ष का एक एजिंड़ यह भी हो सकता है, कि हम सूरज को उठाएंगे, means we'll get up before sun rises positive, और वो मजबूरी बड़ा उठना नहीं है, यह मेरी choice है, यह मेरी महान देश की महान संसकती है, early bird catches high, तो अगर मुझे जिंदगी में आगे जाना है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, मुझे जल्दी उठना ही पड़ेगा, और जल्दी उठने के लिए, मुझे जल्दी सोना पड़ेगा, प्रवन्दन विशेशग्य B के पीउष थे, जो कि लोधी रोड सिवकेंद पर आयोजित कारिक्रम में, केंद्री क्रिशे मंत्राले, MMTC जैसे कई मंत्राले वा कंपनियों के लोगों को, खुर्शाल जीवन जीने का मंत्र दे रहे थे, इस दोरान सेवकेंद प्रभारी B के गिरिजा ने परमात्मा द्वारा प्राप्त ग्यान गुण और शक्तियों के खजानों को व्यर्थ ना गवाने का संदेश दिया, तो MMTC के निदेशक आरार सिन्हा वा अन्य अतित्यों ने राजयोग से होने वाले लाप को अनभो के रूप में साजा किया। अमारे अंतर बहुत सारी अच्छाईया हैं, गुन हैं। हम सब के नड़ नपकोई नपए घे, जितने भी लोग पैचे करोब्यान दो, सब कोई नपकोई खुबियां हैं। गुन हैं। उन खुबियों को हम भी यूज करना है। हम अपनी अच्छाईयों को बताना चाम सब अपनी अपनी के अच्छाईयों बताता हम सब चालते हैं अच्छाईयों को बढ़ाते चाहिए आज से करीप 15 साल पहले मेरे भी एक स्पिरिच्वाल कुरू थे उन्होंने भी मुझे यही चीछ बताई थी उस वक पे बहुत जयन था उन्होंने का देखो कि जो मौनिक कर जो भी दस्विट का मेंटेशन तुम करते हो और जो साम में जाके तुम अपना दस्विट करते हो तो तुम जितनी बाहर से जट्रगी लेक आए हो बस उसकी सभाई कर लेते हो जम्षीत पूर के उनिवर्सल पीस पैलेस रिट्विट सेंटर में जूरिस्ट विंग के द्वारा नयाएवीदों और अधिवक्ताओं के लिए राइजिंग जूरिस्ट थ्रू स्प्रिच्वल एंपावर्मेंट विशय पर कॉन्फरेंस का आयोजन किया गया जिसमें जुला मुखिन अधीश विजय कुमार डीडीसी मनिश कुमार ने कहा कि यहां के वैब्रेशन मानवता के स्रेष्ट कारे के लिए हैं हम सभी को समाज के कारे में सहयोगी बनना चाहिए वहीं माउंट अभुस है वरिश्ट राज्योग शक्षक बिक्यात्मर प्रकाश टाटा में हॉस्पिटल के रेडियो लॉजिस्ट डॉक्टर राजिश कुमार ने आधिहत्मिक्ता के द्वारा स्वयम की कमजोरियों को दूर करने का संदे की समाज का निर्मान कर सकते हैं मद्वदेश में नया बदलाव करते वे ओपन जेल का कंसेप्ट आया है जिसमें अच्छे वेवार वाले कैदियों को सजा के लास्ट के अंतिम दो साल खुले जेल में उनके परिवार के साथ रखा जाता है ताकि बाद में रिहाई के बाद उन्हें समाज में एड़ेस्ट करने में मुश्किल ना हो मौंट अब के वरिष्ट राज्जोग प्रशिक्षक भीके भगवान ने नर्मदापुरम के ओपन जेल में जाकर इश्वरी संदेश दिया तथा जेल अधिशक संतोर्ष तोलंग की उपाधिशक हितेश बंदिया वर कैदियों से खुल कर बातचीत की दिखाते हैं आपको बातचीत के कुछ विशेश अंच नर्मदापुरम के खुली जेल में हूँ और यह खुली जेल में परिवार भी रहता हैं और यहां के हमारे जेलर साब भी है जेल उपाधिशक भी है तो आज मैं उनसे बात कर रहा हूं तो आज वास्ता में खुली जेल का लक्षे क्या है यह कैसे रहते है और किनकों मिलता ह आगे बढ़ें तो पश्चिम बंगाल के मेधिनीपोर टाउन सेंटर में 25 साल से इश्वरी सेवा में समर्पित बीके सदस्यों के सिलवर जुबली पर विशेष्ट उस साथ देखने को मिला एक तरफ जहां कारिक्रम में माउंट आवु से आए बीके हरी, कॉंटाई सेवा केंदर प्रभारी बीके सुप्रिया, तमलुक सबजों प्रभारी बीके अलपना, बीके सोनाली समेत अनेक विशिष्ट बीके सदस्यों को सम्मानित किया गया तो वहीं विशाल युनिवर्सल पीस रेली निकाल कर विश्व शांती का संदेश दिया गया फरिष्टों की ड्रेस में निकली बहनों और कलश लेकर निकली माताओं ने अपनी शान्त में इस्थिती से पूर्यवातावरण में शान्ती और पवित्रता के वैब्रेशन्स फैलाए आज के बुलिटिन में इतना ही अने खबरों के लिए देखते रहें मधवर नियूस